तो अब एक काम करते हैं, तीसरा जो हमारा लास्ट सेक्शन रहता है नेचुरल गैस, एक बार नेचुरल गैस को ऑब्जर्व कर लेते हैं कि नेचुरल गैस में क्या हो रहा है और नेचुरल गैस में हमारे एक्शंस किस तरीके से बनते हैं। अगर अपन नेचुरल गैस की बात करें, ऑल्दो ये जो डे है इसकी आज इसका लास्ट डे है एक्सपायरी का, no problem at all, but we are here only for the analysis purpose. तो सीधी सी बात समझ में आती है, ये जोन हमारा पुराना मार्क्ड जोन है। इस जोन ने काफ़ी अच्छा बिहेव किया और आर्ली में प्राइस ने काफ़ी अच्छा हमें दिखाया भी, इस जोन को रिस्पेक्ट भी किया। बट इस जोन के साथ साथ जो कि ये दो बार यहाँ से अपना रेजिस्टेंस ले चुका है, मुझे साफ समझ में आ रहा है कि जो ये मेरा लेवल है मूविंग एवरेज के साथ कोइंसाइड करने वाला है, और अगर ये लेवल मेरा ब्रेक हो जाता है तो मेरा जो ट्रेंड था, जो मेरा एक तरीके का अप ट्रेंड एस्टैब्लिश था, उसको मैं कंफर्टेबली बोल सकता हूँ कि डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो चुका है। अब क्योंकि ये डाउन ट्रेंड में, ट्रेंड में उस समय पे कन्वर्ट हो जाएगा, तो एक बार यहाँ का ना trading एक्शन देख लेते हैं कि हमारा trading एक्शन यहाँ पे क्या बनेगा। मैंने ये डे हाई मार्क कर रखा था और डे हाई मार्क करने के बाद मैं आप लोगों से क्या बोल रहा हूँ कि let us wait price to break this zone. Natural gas में ऐसा होता है, natural gas has a very good tendency to move like eleven eleven percent in a day. अगर नेचुरल गैस इसके नीचे मुझे कंफर्टेबल क्लोज कर देता है तो मेरा जो अगला target booking level natural gas में रहने वाला है, डेफिनेटली इस लेवल के टूटने के बाद मैं सीधा सीधा इस लेवल को होप करूंगा। It will not happen in a one day, but later अगर मैंने नेचुरल गैस को एक बार दस मिनट में एक अच्छे स्टॉप लॉस के साथ पकड़ ही लिया तो, तो then there is no problem to convert into thirty minute और हायर टाइम फ्रेम। जो चैनल को लगातार फॉलो करते आ रहे हैं या जो स्टूडेंट्स हैं they know how to do it. तो होपफुली ये इन्फॉर्मेशन क्लियर है। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन हमें क्लियर है तो एक बार ना बाय साइड का देख लेते हैं। ऑल्दो इट इज़ अगेंस्ट, हमारे ट्रेंड के अगेंस्ट का ट्रेड है, लेकिन इट माइट हैपन कि नेचुरल गैस ये रेंज मेंटेन करना शुरू कर दे, इट माइट हैपन। तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट, ये लेवल और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यहाँ से नेचुरल गैस अपना ट्रेंड कन्वर्ट करेगा टुवर्ड्स डाउन ट्रेंड और टुवर्ड्स रेंज। तो दोनों पॉइंट हमें कंसीडर करके चलने हैं फ्रेंड्स, हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे आके प्राइस किस, किस तरीके का बिहेव करेगा। तो देख लेते हैं, अगर ब्रेक करेगा सीधा सीधा पता है ये मेरा फर्स्ट प्रॉफिट बुकिंग लेवल है, अगर इसको भी अच्छे से ब्रेक करेगा तो ये मेरा सेकंड प्रॉफिट बुकिंग लेवल है। बट माइंड माई वर्ड्स, ये एक दिन में नहीं होने वाला। अगर एक दिन में यहाँ से ब्रेक करके यहाँ आ जाता है तो book your profit and exit your trade. अब देख लेते हैं बाय साइड हमारी क्या कंडीशंस बनती हैं। बाय साइड हमारी कोई खास कंडीशन आज के डेट में है नहीं, लेकिन फिर भी अगर मार्केट है, मार्केट कुछ भी कर सकती है।
मार्केट एकदम से बाय साइड का ट्रिगर ले सकती है। तो मार्केट में बाय साइड की तरफ अगर मुझे ट्रेड उठाना होगा तो डेफिनेटली मैं अपने 200 डे मूविंग एवरेज, जो कि मेरा 10 मिनट का टाइम फ्रेम है, मेरे ट्रेडिंग टाइम फ्रेम है, 200 मूविंग एवरेज के ऊपर मेरे को नेचुरल गैस क्लोज दे, उसके बाद ही मैं कुछ सोचूंगा इसमें ट्रेड करने की। अगर मेरे को लेट अस से कि इसने 243 के ऊपर मेरे को क्लोज दे दी और मेरे को एक एंट्री मिल जाती है Bank Nifty में, तो मैं बाय साइड का एंट्री में बना तो रहूँगा, लेकिन जो कुछ भी मेरा विंडो पे ट्रेड में मेरा प्रॉफिट दिखा रहा होगा, चाहे वो 2000 है, चाहे 4000 है, चाहे 5000 है, मैं उसमें से कुछ ना कुछ लेके घर निकलने की कोशिश करूंगा। I will never allow it to convert all into losses. मेरे को टाइट स्टॉप लॉस के साथ चलना है नेचुरल गैस में, और मेरे को बहुत ध्यान रखना है कि मतलब मूविंग एवरेज पे आके नेचुरल गैस कैसा बिहेव करेगा। तो होपफुली अब तीनों मतलब दोनों साइड नेचुरल गैस की भी आप लोगों को क्लियर है कि नेचुरल गैस में हमें ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है और नेचुरल गैस में कौन-कौन से हमारे इंपॉर्टेंट लेवल और कहाँ पे प्राइस कैसे बिहेव करेगा। ठीक है, चलो फिर ठीक है, तो तीनों सेक्शन हमने कंफर्टेबली डिस्कस कर लिए हैं। कोई डाउट है तो बताओ, कोई क्वेश्चन है तो बताओ। ठीक है, चलो अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो सेशन एंड करते हैं। चलो ठीक है, मिलते हैं फिर कल के सेशन में। Okay, bye bye.